राज्यपालों और उपराज्यपालों का इक्यावनवां सम्मेलन आज राष्ट्रपति भवन में शुरू हुआ। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद चौथी बार इस सम्मेलन की अध्यक्षता कर रहे हैं। सम्मेलन में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह भी हिस्सा ले रहे हैं। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने उद्घाटन भाषण में कहा कि भारत ने कोविड 19 के खिलाफ व्यापक और प्रभावी अभियान चलाया है। राष्ट्रपति ने अपने कार्यों के लिए कोविड योद्धाओं की सराहना की। उन्होंने कहा कि सभी कोविड योद्धाओं ने महामारी से निपटने में समर्पण के साथ काम किया है। उन्होंने कहा कि आज देश में 108 करोड़ से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं और टीकाकरण अभियान पूरे देश में जारी है। श्री कोविंद ने कहा कि सरकार की पहल और वैज्ञानिकों के प्रयास से भारत ने वैक्सीन विकसित किया है।
कोविड की महामारी का सामना करने में विश्व का सबसे व्यापक और प्रभावी अभियान भारत में प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में चलाया गया। हमारे सभी कोरोना योद्धाओं ने असाधारण त्याग और निष्ठा के साथ अपने कर्तव्य का निर्वहन किया। सरकार की अभूतपूर्व पहल एवं हमारे वैज्ञानिकों और उद्यमियों के प्रयासों के बल पर देश में वैक्सीन का विकास और विशाल पैमाने पर उत्पादन संभव हो सका है। आज 108 करोड़ से भी अधिक वैक्सीनेशन करके देशवासियों को महामारी से बचाने के अभियान में हम तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। इसके साथ ही हम विश्व समुदाय की सहायता भी कर रहे हैं। भारत की वैक्सीन मैत्री पहल की सराहना विश्व स्तर पर हो रही है।
गृह मंत्री अमित शाह ने स्वागत संबोधन में कहा कि ये सम्मेलन कोविड महामारी के कारण दो वर्षों के बाद हो रहा है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश और सभी राज्यों ने महामारी का सफलतापूर्वक सामना किया है। श्री शाह ने कहा कि 100 करोड़ टीकाकरण के बाद भारत महामारी से उबर रहा है। उन्होंने कहा कि समूचा विश्व कोविड के खिलाफ संघर्ष में सफलता के लिए भारत की सराहना कर रहा है। गृह मंत्री ने कहा कि प्रधानमंत्री ने महामारी के दौरान कई बार मुख्यमंत्रियों और राज्यपालों से विचार विमर्श किया और उन्हें सलाह भी दी। उन्होंने कहा कि राज्यपालों ने महामारी के दौरान सक्रियता से काम किया है। श्री शाह ने कहा कि ये आजादी का अमृत महोत्सव का समय है और इस बार के राज्यपाल सम्मेलन का विशेष महत्व है।